हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं CK Tech Tales मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्ट चेतन आज हम बात करेंगे Android Oreo की नई अपडेट की 8.1 Android Oreo प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें और नए नए वीडियो का नंदुट एंट्री लेवल स्मार्टफोन यानि की 512 से लेके एक जीपी रहां और चार जीपी से लेके आट जीपी तक की इंटर्नल मेमरी सॉफ्टर की बात करूं तो एंटरी लेवल स्मार्टफोन में सॉफ्टर मिलेगा आपको देहत पुराना जो के गुगल ने साल या दो साल पहले लाँच किया था और वो वहीं पे स्टक है वो कभी भी अपडेट नहीं होता और ना ही कभी भी मैनुफेक्ट्टर ये सूचत कि मैं उसे अपडेट करूं आज गुगल ने Android Oreo का 8.1 अपडेट दिया है उसी के साथ बंडल किया है एक और अपडेट Android Oreo Go Audition जो के स्पेशली गूगल ने इसी बात को ओवरकम करने के लिए बनाया है Android Oreo Go Audition 8.1 सिर्फ और सिर्फ एंटरी लेवल स्मार्टफोन के लिए बना एक GB RAM तक के category में आते हैं हम Indian consumers जब भी phone खरीते हैं तो ज्यादा थर entry level के smartphone सी खरीते हैं और हमेशा पुराने software के साथ Mediocre Hardware लगा दिया जाता है और हम उसी से काम चलाते हैं पर अब ऐसा नहीं होगा Google के इस Android Oreo Go Audition के साथ हमें मिलेगा better performance हमारे Mediocre Hardware से कैसे चलिए आप से बात करते हैं Android Oreo Go Audition के वजासे आपको better performance मिलेगी आपके entry level smartphone पे आपकी RAM management सुदर जाएगी और आपका phone best performance देगा Mediocre Hardware में भी इसी के साथ-साथ आपकी apps इतनी अच्छे से optimized होंगी के वो 15% faster चलेंगी और in fact वो 50% कम space घेरेंगी इससे आपके lesser space का issue भी resolve हो जाएगा इसी के साथ-साथ security update भी by default Android Oreo Go Audition में आपको मिलेगी जिससे आप कभी भी harmful apps के लिए third party apps download करेंगे नहीं क्योंकि third party apps भी आपका data leak करती है या leak कर सकती है तो आप तब भी secure रहेंगे इसी के साथ-साथ सबसे important expect Google ने by default data saver option इसमें डाला हुआ है और यह एक आम consumer की most priority में रहता है कम data में आप ज़्यादा से ज़्यादा internet या internet से लिटेट किसी भी कीज़ को enjoy कर पाएं इसके लिए data saver आपके phone में हमेशा रहेगा गुगल ने already ही applications को optimize करना शुरू कर दिया है और near future में हम बड़ी ही ज़ादा से ज़ादा applications देखेंगे जो के go edition phones पे चल पाएंगी और आखरी बात यह अभी manufacturers और developers के लिए available करा दिया गया है तो बड़ी ही जल्द याने की 2018 के शुरू के महिनों में हम यह आपके phone में देख पाएंगे सो एंट्र लेवल वाले अब त्यारी कर लें कि वो भी flagship जैसे फोन का मज़ा एंट्र लेवल में ले पाएंगे इसी नोड के साथ मैं ब्रेक लगा रहा हूं फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तिल रेन टेक कियर बाबाई सी यू नेक्स्ट वीडियो पाएंगे